दोस्तों, हमारे kitchen और घर से जुड़े हुए कुछ tips and tricks ऐसे होते हैं जिनको जब तक हम ट्राई ना करें वो हमारी समझ में नहीं आते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और tips and tricks को ट्राई ज़रूर करिएगा। दोस्तों, हमारी आज की जो पहली टिप है वो नमक को लेकर है। नमक को आपको लेना है एक कांच की छोटी सी इस तरह की कटोरी में और उसके बाद से जाना है अपने फ्रिज की इस बास्केट में जहां पर हम वेजिटेबल्स या फिर फ्रूट्स वगैरह स्टोर करते हैं, और इस नमक की डब्बी को हमें यहाँ पर कहीं पर भी रख देना है इस वेजिटेबल के बास्केट में, और फिर बास्केट को जैसे आप बंद करते हैं बंद कर दीजिएगा। आप देखेंगे कि आपकी सब्जियों में जो पहले एक पानी सा आ जाता था, एक नमी सी आ जाती थी, वो अब बंद हो चुकी है। सब्जियां काफ़ी दिन तक फ्रेश बनी रहती हैं। तो इस टिप को ट्राई करना तो बनता है। नेक्स्ट जो टिप है दोस्तों वो दूध को लेकर है। घर में कभी-कभी हमारे पास दूध ज़्यादा हो जाता है, बच जाता है और इसको हम सोचते हैं कि फ्रिज में रख लें, पर जैसे ही 3 से 4 दिन हम इसको स्टोर करते हैं तो आपने देखा होगा कि दूध में एक अलग सी खटास सी आने लगती है, दूध में स्मेल आने लगती है। उस टाइम पर जब आप दूध को स्टोर करने जा रहे हो तो आपको एक बहुत छोटा सा काम करना है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस लेना है एक चुटकी नमक। आप देख रहे हैं तो यहाँ पर मेरे पास लगभग 1.5 लीटर मिल्क है, तो मैंने यहाँ पर एक चुटकी से भी कम नमक लिया है और इसमें हम इस नमक को डाल देंगे। उसके बाद से जैसे आप दूध को रखते हैं फ्रिज में वैसे रखकर स्टोर कर लीजिए। ये दूध कम से कम 7 से 10 दिनों तक खराब नहीं होगा। आप दूध को जैसे चाहें वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरह से रखा हुआ दूध कभी खटास भी नहीं देगा। ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है आजकल वाले आलू को लेकर। हमारे जो आजकल के आलू होते हैं, ये जो नए वाले आलू आते हैं, जब हम इनको काटते हैं कभी-कभी क्या होता है सब्जी में काटने के बाद कुछ पीसेस इसके बच जाते हैं। हमें लगता है सब्जी में तो ज़्यादा है तो अब हम इसका क्या करें, हम इसे फ्रिज में इस तरह से उठा कर रख देते हैं, लेकिन इनमें पड़ जाते हैं एकदम काले से दाग, यानी कि आलू जो है ऊपर से लाल या फिर काले होने लगते हैं और ऐसे आलू को बाद में यूज़ करने का भी मन नहीं करता। तो ऐसे टाइम पर आप एक काम करिएगा कि जब भी आलू आपने एक्स्ट्रा काट लिए हो या फिर छिला हुआ आलू ही क्यों ना हो, इसको 1 या 2 पानी अच्छे से वॉश कर लीजिए। जब इसका स्टार्च वाला पानी निकल जाए तब इसके बाद से इसे किसी बर्तन में रख कर और पानी से अच्छे से ढक दीजिए, यानी कि पानी में अच्छे से डिप कर दीजिए। पानी इतना होना चाहिए कि एक भी आलू खुला हुआ ना रहे। उसके बाद आप इस बर्तन को फ्रिज में एज it is उठाकर रख दीजिए। ये आलू 4 से 5 दिन कहीं नहीं जाएंगे, ना ही काले पड़ेंगे और जब आप इनको यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल फ्रेश आलू की तरह आपको स्वाद भी देंगे। दोस्तों, ये बहुत ही काम की टिप होती है, इसे ज़रूर अपना कर देखिएगा। नेक्स्ट टिप है हमारी किसी भी तरह के ऑयल को लेकर। कभी-कभी हमारे कपड़ों पर कोई ऑयल लग जाता है, जैसे कोई खाने वाला तेल हो या फिर जैसे मैं यहाँ पर कोकोनट ऑयल का यूज़ करके आपको दिखा रही हूँ, ऑयल थोड़ा जमा हुआ है, मैं इसे अच्छे से कपड़ों पर फैला देती हूँ। और इसके बाद से कभी-कभी क्या होता है, कपड़ों पर तेल लग गया और वो तेल के दाग जल्दी छूटते नहीं हैं और कपड़े से भी एक अलग सी स्मेल आने लगती है।
अगली बार जब आपके कपड़ों पर ऑयल इस तरह से लग जाए दोस्तों, तो आपको करना है एक बहुत छोटा सा काम। ऑयल के बाद आपको तुरंत इसको वॉश नहीं करना है, आपको करना है कि लेना है कि टेलकम पाउडर, जो हमारे घर में टेलकम पाउडर होते हैं वही लेना है, चाहे बच्चों या बड़ों का कोई सा भी टेलकम पाउडर लीजिए और इस ऑयल पर अच्छे से डाल दीजिए। ऑयल पर डालने के बाद आपको इस पाउडर को अच्छे से मिला लेना है, स्प्रेड कर लेना है और इसके बाद से इसे छोड़ दीजिए आधे से एक घंटे के लिए। आधे एक घंटे बाद क्या होगा, हमारा जो पाउडर है वो इस ऑयल को बहुत अच्छे से सोख लेता है। मैं आपको आधे घंटे बाद जो है दिखाती हूँ। तो आधे घंटे हो चुके हैं, आप देख रहे हैं पाउडर थोड़ा सूख चुका है। और इसके बाद से किसी भी नुकीली चीज़ से या फिर नाइफ से या फिर स्पून से आप इस तरह से खुरच कर ये जो पाउडर है इसको निकाल दीजिए। आप देखेंगे कि जो पाउडर है वो थोड़ा सा गीला है, यानी कि इसने ऑयल को अच्छे से सोख लिया है। अब इस कपड़े को जब हम ऐसे साफ करते हैं तो पूरी तरह से ऑयल फ्री हो चुका है हमारा कपड़ा। मैं इस पाउडर को झाड़ कर फिर दिखाती हूँ आपको। तो हमारा कपड़ा जो है पूरी तरह से एकदम क्लियर, एकदम क्लीन हो चुका है। इसने ऑयल को पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया था। तो पाउडर के इस्तेमाल से नेक्स्ट टाइम आपको इसको वॉश भी नहीं करना पड़ेगा, बस हम इसको इस तरह से कर देंगे, हमारा कपड़ा बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। आपको पता भी नहीं चलेगा कि कपड़े पर तेल कहाँ लगा था, चाहे दोनों साइड से लगे हों या फिर एक साइड से ही। कपड़े को इस तरह से नेक्स्ट टाइम आप क्लीन कर लीजिए, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। ऑयल के दाग ज़्यादा हैं तो आप 2 टाइम्स भी पाउडर डालकर इसको क्लीन कर सकते हैं। एक बार रख दीजिए, निकाल दीजिए पाउडर को, दोबारा फिर पाउडर डालकर छोड़ दीजिए, तो कपड़ा बिल्कुल नए जैसा हो जाता है। कौन सी टिप आपको ज़्यादा पसंद आ रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप है एप्पल को लेकर। एप्पल जब हम काटते हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि हमने इसे मेहमानों के सामने रखा, बच्चों के टिफिन में दिया, उस टाइम पर क्या होता है दोस्तों कि एप्पल काले पड़ जाते हैं। आपने देखा होगा एप्पल कभी रेड हो जाते हैं, कभी ब्लैक से हो जाते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप एप्पल को कट करिए तो एक छोटा सा काम कर लीजिए, जैसे मैंने यहाँ पर एप्पल को कट किया है। इसके बाद से हम क्या करेंगे, एक बर्तन में ले लेंगे थोड़ा सा पानी। पानी हम वही यूज़ करेंगे जो हम नॉर्मल पीने का पानी यूज़ करते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। मैंने यहाँ पर नॉर्मल हल्का सा गुनगुना सा पानी लिया है। उसके बाद से हम इस पानी में ऐड करेंगे थोड़ी सी हनी। जी हाँ, बहुत थोड़ी सी, जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने 1/4 चम्मच ही हनी ली है। हनी को इस पानी में मिक्स कर दीजिए। पानी अगर आपने नॉर्मल लिया है तो ये आसानी से मिक्स हो जाएगा। सर्दियों के दिन है इसलिए हनी को हम थोड़ा सा चलाकर मिक्स कर लेते हैं। अब हनी वाला पानी तैयार है। इस हनी वाले पानी में दोस्तों हमें एप्पल के टुकड़ों को डिप कर देना है। इसे डिप करके हम छोड़ेंगे पूरे 1 मिनट के लिए और 1 मिनट के बाद एप्पल को इस पानी से आप छान कर निकाल लीजिएगा। होता यह है दोस्तों कि हनी की एक लेयर सी एप्पल के ऊपर चढ़ जाती है, जिससे हमारे एप्पल नेक्स्ट टाइम जब हम कट करते हैं और इस तरह से ये काम कर लेते हैं तो एप्पल बिल्कुल भी काले नहीं पड़ते। तो आपको टिफिन में भी रखना हो तो आप इसको छन्ने में रखकर एप्पल के टुकड़ों को अच्छे से पानी को निकाल दीजिएगा, यानी कि झाड़ दीजिएगा और बच्चों के टिफिन में पैक कर दीजिएगा, या फिर आपने खुद के खाने के लिए रखा है तो इस तरह से करके आप बहुत ही ईजिली एप्पल को एंजॉय कर सकते हैं।
इस तरह से हनी के पानी वाले एप्पल जो होते हैं वो बिल्कुल भी काले नहीं पड़ते हैं। तो ये वाले आइडिया ज़रूर अपना कर देखिएगा। नेक्स्ट टिप है, बहुत ही काम की टिप है, मिक्सी के जार को लेकर। मिक्सी के जार जो होते हैं हमारे घरों में, कई बार क्या होता है, हमने लहसुन प्याज पीसा या फिर कोई ऐसा मसाला पीसा जिससे मिक्सी के जार में बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, मसालों का पीलापन इस जार के अंदर हो जाता है। तो स्मेल जो होती है लहसुन प्याज की वो बाकी चीज़ें हम पीसते हैं तो उसमें भी आती है और ये समस्या हर हाउसवाइफ को फेस करनी ही पड़ती है। इसके लिए बहुत छोटा सा उपाय है कि आप जार में ले लीजिए थोड़ा सा नमक और नमक के साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा मीठा सोडा यानी कि खाने वाला सोडा। तो जितना नमक लिया है हाफ चम्मच, उतना ही मैंने सोडा लिया है। अब इसके बाद से हमें ज़रूरत होगी न्यूज़पेपर की। जो न्यूज़पेपर हमारे आपके घरों में आता है पुराना सा कोई सा भी एक टुकड़ा ले लीजिए और इसके कर लीजिए और भी छोटे छोटे टुकड़े। तो मैंने एक टुकड़ा न्यूज़पेपर लेकर इस तरह से इसके पीसेस कर लिए हैं और आप चाहें जार बड़ा है तो न्यूज़पेपर आप ज़्यादा फाड़ लीजिए। इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सी के जार में डाल दीजिए। जार अच्छे से पेपर के टुकड़ों से फिल होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पेपर और डाल दिया है और इसके बाद से हम डालेंगे पानी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमें डालना है पानी। पानी में पेपर अच्छे से डिप हो जाना चाहिए। अगर आपके मिक्सी के जार में ज़्यादा स्मेल है तो इसे आप 2 घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए एज it is ढक्कन लगाकर रख दीजिए पानी में भिगाकर। आपको लगता है कि आपका जार तुरंत क्लीन हो सकता है, ज़्यादा स्मेल नहीं है, तो ये प्रोसेस करके आप मिक्सी के जार को चला दीजिए। जैसे मैं क्या कर रही हूँ, इसको तुरंत ही एक बार चला दे रही हूँ और आपको क्लीन करके दिखा रही हूँ। तो आप चाहें तो इसे रख कर चलाइए या फिर तुरंत चलाइए। मैंने इसे चला दिया है और हमारी मिक्सर के जार का कुछ यूँ हाल हुआ है। अब ये जो पेपर के टुकड़े हैं इनको हम फेंक देंगे, जो इनकी लुगदी बन गई है उनको हम मिक्सी के जार से हटा देते हैं, सिंपल पानी से वॉश कर लेते हैं। दोस्तों इस प्रोसेस के बाद मिक्सी के जार का जो पीलापन है वो तो ख़त्म होता ही है, साथ ही मिक्सी के जार में जो स्मेल है वो बहुत अच्छे से निकल जाती है। बहुत अच्छे से मिक्सी का जार स्मेल फ्री हो जाता है। इसमें हम कुछ भी चीज़ें पीस सकते हैं, है ना दोस्तों, कमाल का टिप। और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलूंगी मेरे नए वीडियो में और नेक्स्ट गिव अवे का विनर होगा वो अनाउंस होगा मेरे बर्थडे पर, यानी कि 9 जनवरी को। मिलते हैं मेरे नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.